नमस्कार दोस्तों, आप सभी का welcome है PS CLASSES में। जैसा कि आप जानते हैं, सबसे विश्वसनीय और प्रमाणित सूचना लेकर PS CLASSES प्रयागराज से प्रेजेंट होता है। तो ऐसे हम दोस्तों सुबह सुबह बिग ब्रेकिंग न्यूज निकल करके आ रही है यूपी TGT PGT परीक्षा तिथि को लेकर के, और साथ ही सीएम आई सीएम योगी का जो है अगर बात करें तो बहुत बड़ी कार्रवाई कर रहे हैं। नया शिक्षा सेवा चयन आयोग अध्यक्ष सदस्य जल्द आने के आसार मिल रहे हैं, पूरा हम बात करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक भी आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिएगा, राइट साइड बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों आज की सुबह सुबह की शिक्षा जगत की खबरों में सबसे बड़ी खबर निकल करके आ रही है नया शिक्षा सेवा चयन आयोग को लेकर के, जिसमें अध्यक्ष और सदस्य के जल्द आने के बारे में क्या बताया जा रहा है और यूपी TGT PGT परीक्षा कब होगी, इस पर हम सीधे आपको ले चलते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, चयन बोर्ड होगा नए आयोग का मुख्यालय, अर्थात माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो है वो उसी को मुख्यालय बनाया जा रहा है। जल्द मिल जाएंगे नए अध्यक्ष व सदस्य। दोस्तों ये बात हो रही है नया शिक्षा सेवा चयन आयोग का, जिसका आपको बहुत बेसब्री से इंतजार था। हफ्ते भर में विज्ञापन जारी करने की तैयारी है। 21 से 25 दिनों में पूरी होगी आवेदन की प्रक्रिया। दोस्तों अगर हम बात करें तो नया नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की नियमावली को कैबिनेट से मंजूरी मिलते ही इसके अध्यक्ष एवं सदस्यों की नियुक्ति प्रक्रिया पर काम शुरू हो गया है। एक सप्ताह में अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी होने और एक से डेढ़ माह में इनकी नियुक्ति प्रक्रिया पूरी होने की उम्मीद है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड प्रयागराज का परिसर नए आयोग का मुख्यालय होगा। नए आयोग के अस्तित्व में आते ही दोस्तों आप देख सकते हैं सबसे पहले लंबित पड़ी शिक्षक भर्ती शुरू कराई जाएगी। प्रदेश के शासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालय में विज्ञापन संख्या इक्यावन के तहत असिस्टेंट प्रोफेसर के एक हज़ार सत्रह पदों पर भर्ती की प्रस्तावित है और शासकीय माध्यमिक विद्यालय में सहायक अध्यापक टीजीटी, प्रवक्ता पीजीटी के चार हजार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती होनी है। इन दोनों भर्तियों के लिए अगस्त दो हज़ार बाईस में आवेदन की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है। अगर दोस्तों बात करें तो असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए जहां 1.14 लाख आवेदन आए हैं, वहीं TGT PGT भर्ती के लिए 13 लाख से अधिक अभ्यर्थियों ने आवेदन किए हैं। नए आयोग के गठन के बाद अधूरी पड़ी प्रक्रिया शुरू होने से लाखों अभ्यर्थियों की बड़ी राहत मिलेगी। दोस्तों बात करें कि उच्च शिक्षा निदेशालय के सूत्रों के मुताबिक नए आयोग का मुख्यालय उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के परिसर में बनाया जाएगा। चयन बोर्ड से नए आयोग को भवन हस्तांतरित करने के लिए प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। देख सकते हैं निदेशालय के सूत्रों ने बताया कि नए आयोग के अध्यक्ष के एक पद और सदस्यों के बारह पदों पर नियुक्ति के लिए एक सप्ताह में विज्ञापन जारी करने की तैयारी है। आवेदन के लिए इक्कीस से पच्चीस दिनों का वक्त दिया जाएगा। इसके बाद सर्च कमेटी आवेदनों की छंटनी करेगी। अध्यक्ष के एक पद के लिए पांच नाम और सदस्य के एक पद के लिए तीन नाम छांटे जाएंगे, यानी सदस्य के बारह पदों के लिए कुल छत्तीस नाम छांटे जाएंगे।
बाद में अध्यक्ष पद के लिए छांटे गए पांच में से किसी एक को और सदस्य पद के लिए छत्तीस में से बारह लोगों को चयनित किया जाएगा। दिसंबर के अंत या जनवरी की शुरुआत में यह प्रक्रिया पूरी होने की उम्मीद है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं आप सभी के आंदोलन का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ा है और बहुत जल्द नया शिक्षा सेवा चयन आयोग अस्तित्व में आ सकता है। आज के सभी समाचार पत्रों में देखिए ये सुर्खियां छाई हुई हैं, लेकिन दोस्तों आप सभी को सरकार पर दबाव बनाने की अभी भी जरूरत है ताकि दिसंबर भर में जो है आपका शिक्षा सेवा चयन आयोग अस्तित्व में आ जाए और फरवरी माह में आपकी परीक्षाओं को अंजाम दिया जा सके। तो दोस्तों आप सभी एकजुट रहें। अगर किसी आंदोलन की तैयारी होती है तो सबसे पहले आपका अपना PSclassesbyVPRASHANT SINGH SIR आपको बताएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और राइट साइड में बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। Thanks for watching my video.